राइट गाइज गाइज आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं timing events in JavaScript के बारे में। तो timing events क्या होता है, सबसे पहले इसकी बात करें तो गाइज बहुत ही अच्छा सा कंसेप्ट होता है। और the window objects allow executions of code at specified timing intervals. मतलब कि अगर आपको ऐसा कोड लिखना है जब आपका वो टाइम दिया हुआ है आपने, तभी वो एक पर्टिकुलर वो कोड एग्जीक्यूट हो, जब वो टाइम उसका, जो इसका टाइम है वो अगर प्रॉपरली रन हो तभी वो कोड एग्जीक्यूट हो, ठीक है। तो ऐसी फंक्शनलिटी आप timing events के अंदर कर सकते हैं इन JavaScript, ठीक है। और इसकी बात करें तो गाइस इसके अंदर दो methods होते हैं। सबसे पहले आता है SetTimeout एंड एक आता है हमारा सेट इंटरवल्स, ठीक है। और इसके अंदर गाइस मैं बताना चाहूँगा कि इसके अंदर दो दो पैरामीटर्स आपको पास करने पड़ते हैं। जैसे SetTimeout है पहले वाला, उसके अंदर सबसे पहले आपको पास करना पड़ेगा एक function, बेसिकली function वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। एंड एक होता है हमारा इसके अंदर टाइमिंग, जैसे जिसको हम बोलते हैं बेसिकली इंटरवल भी बोल सकते हैं आप। और ये होता है हमारा मिली सेकंड, इसके अंदर आप milliseconds प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो गाइज यही होता है। और इसकी बात करें सबसे पहले आ, ये दोनों है ना, set time out and set interval, ये क्या होते हैं, H T M L DOM window object ही होते हैं, ठीक है। ये दोनों methods होते हैं H T M L DOM window के। अब गाइज हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा एक मैंने फाइल क्रिएट कर रखी है time event dot H T M L नाम से। सबसे पहले एच टी एम एल के बॉयल प्लेट में यहाँ पे डिफाइन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मैं करूँगा क्या, सबसे पहले एक काम करता हूँ, मैं एक काम करता हूँ गाइज, मैं यहाँ पे आके आपको बताता हूँ सबसे पहले SetTimeout क्या होता है। देखिए SetTimeout क्या होता है, एक एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो मैंने एक यहाँ पे मान लो एक बटन डिफाइन कर देता हूँ मैं, चलो एक बटन मैंने डिफाइन कर दिया और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसका नाम लिख देता हूँ मैं ट्राई इट, ठीक है। अब मैं एक function डिफाइन कर लेता हूँ JavaScript के अंदर, ठीक है। इस function को मैं डिफाइन करूँगा, नाम होगा इसका my F U N C T I O N, perfectly. इसके अंदर मैं कुछ कर दूंगा जैसे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे मैं टाइप कर दूंगा हेलो वर्ल्ड। जब भी ये function चले तो ये हेलो वर्ल्ड मेरे सामने प्रिंट हो जाए, ठीक है। अब मैं इस बटन पे एक काम करता हूँ, ऑन क्लिक, एक इवेंट फायर करता हूँ ऑन क्लिक। और ऑन क्लिक मतलब जो भी करे इस पर कोई करे क्लिक, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, सेट, इसमें मैं एक method लगाऊंगा जो अभी हमने देखा था set time out, set टाइम, टी आपको कैपिटल लिखना है, T I M E out. And इसके अंदर बेसिकली दो पैरामीटर्स पास होते हैं, एक हमारा function, और function का नाम मेरा यहाँ पे मैंने डिफाइन तो कर ही दिया है, अब इसको मैं कॉल कर लूँगा लाइक माई, आपको इसका नाम लिख देना my F U N C T I one, ठीक है। और सेकंड पैरामीटर होता है वो आपको देना पड़ता है, सेकंड दे सकते हैं आप, लाइक टू थाउजेंड मिली सेकेंड्स मैं यहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, इस कोड को चला के देखता हूँ। तो गाइज मैं आपको, आपको दिखेगा क्या, यहाँ पे एक बटन दिख रहा है ट्राई इट, ठीक है। अब गाइज देखिए मैं इस पर जैसे क्लिक करता हूँ तो टू सेकेंड बाद में, मतलब two thousand millisecond equal to two seconds, मतलब टू थाउजेंड मिली सेकेंड्स बाद में, मतलब टू सेकेंड्स बाद में मेरे पास यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, हेलो वर्ल्ड प्रिंट होगा। देखते हैं, चलो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और वन टू, अब मेरे पास में हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है, है ना। तो मतलब एक स्पेसिफिक टाइमिंग के लिए अगर आपको इवेंट चलाना हो तो आप यहाँ पे set time out, set time event basically होता है method, उसका इजीली आप यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। अब मान लो कि अगर आपको ये एग्जीक्यूशन हो रही है, इसको स्टॉप करना हो तो वो आप कैसे करेंगे गाइस, वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर बेसिकली आपको क्या आता है, क्लियर टाइम आउट नाम से एक आपको methods प्रोवाइड किया जाता है इन JavaScript, और वो वहाँ पे आप यूज़ करके उसका स्टॉप कर सकते हैं, इसका जो भी एग्जीक्यूशन होता है वो स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, वो भी देख लेते हैं। मैं एक काम करूँगा, इस बटन को है ना, इस ये जो मेरा कोड है इसको मैं एक वेरिएबल के अंदर डिफाइन कर दूंगा। तो बाद में सारा मैं वेरिए, जैसे मान लो एक्स, एक्स के अंदर मैंने सारा इस वेरिएबल का जो भी, अ, जो भी वैल्यू है वो मैंने इस, इसके अंदर स्टोर कर दिया। अब मैं एक काम करूँगा, इस पे चलूँगा, ठीक है। एक बटन मैंने ले लिया, इसका नाम मैं लूँगा स्टॉप, स्टॉप देता हूँ मैं इसका नाम, ठीक है। और एक काम करूँगा, इस ऑन क्लिक को सारे डेटा को मैं यहाँ से हटा दूंगा। अब गाइज आपको लिखना पड़ेगा इसके अंदर जो भी मैंने बताया था क्लियर टाइम आउट, ये फर्स्ट वाला क्लियर टाइम आउट, और इसके अंदर जो आपका वेरिएबल होता है वो आप पास कर दीजिए। इसका मतलब क्या है कि वो पहले वाला टाइम क्लियर हो जाएगा। That's a great JavaScript guys, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए अब मैं ट्राइट पे क्लिक करता हूँ, वन और टू, यहाँ पे हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है। चलो बढ़िया, इतना काम तो कंप्लीट हुआ। अब जैसे मैं ट्राइट पे क्लिक करूँ और फिर मैं स्टॉप पे क्लिक करूँ तो अभी मेरे पास कुछ प्रिंट नहीं होगा क्योंकि वो एग्जीक्यूशन है वो स्टॉप हो गया। अगर मैं ट्राइट पे क्लिक करूँ तो मेरे सामने one and two hello world print हो रहा है। एंड जैसे मैं फिर से रिफ्रेश करूँ, अब इस पर क्लिक करूँ, स्टॉप पे क्लिक करूँ, तो अभी मेरे सामने कुछ प्रिंट हो नहीं होगा। तो इसको बोलते हैं हम stop the execution. And second की बात करें तो वो होता है हमारा setInterval. setInterval का मतलब होता है कि निरंतरता, मतलब इसको आप चलाते रहो, करते रहो जब तक कि कोई कंडीशन है वो फॉल्स नहीं हो जाती। इसका मतलब सिंपल सा है कि आप इसको चलाते रहो, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे विंडोज़ टेन की एंड इसकी वॉच की बात करूँ तो इसका मतलब क्या, नौ, sixteen and twenty three, thirty, thirty one, thirty two, मतलब ये सेकेंड चलती रहेंगी, ठीक है, जब तक कि कंप्यूटर ऑन रहता है ये कंडी ये कंडीशन ट्रू रहेगी और चलती रहेगी। इसका मतलब ये setInterval, ठीक है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, इस वॉच को भी कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक आ, इसकी कोई नीड नहीं है। अब मैं एक काम करूँगा, एक पैराग्राफ डिफाइन कर लेता हूँ। इसके अंदर मेरी एक आईडी होगी और आईडी का नाम आईडी वन। अब यहाँ पे आके इस function को एक मैं function डिफाइन करूँगा जिसका नाम होगा my F U N C T I O N, ठीक है, परफेक्टली। अब एक मैं जस्ट JavaScript का जो मेरा ओपन टैग है यहाँ पे एक वेरिएबल डिफाइन कर लेता हूँ, वेयर const let, आप कुछ भी डिफाइन कर सकते हैं और इसका लोकल इसका scope होता है अलग अलग। तो मैं यहाँ पे वेयर डिफाइन कर लेता हूँ, वेयर जैसे x इक्वल टू, यहाँ पे मैं टाइप करूँगा setInterval, ये देख सकते हैं setInterval आ गया। इसके अंदर बेसिकली फैट arrow function आ रहा है, लेकिन इसकी कोई नीड है नहीं। अभी मुझे एक सिंपल सा function चाहिए सिंपल डेमो के लिए, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, जो मैंने यहाँ पे function डिफाइन किया है ये मैं यहाँ पे कॉल कर देता हूँ, my F U N C T I O N, ठीक है, कोमा देना है एंड यहाँ पे इंटरवल, इंटरवल मतलब मेरी यहाँ पे जो टाइमिंग होती है वो सेट करनी है। तो टाइमिंग मुझे यहाँ पे टू milliseconds मतलब टू थाउजेंड, ठीक है, two thousand equal to two seconds. और यहाँ पे जाके मुझे करना क्या पड़ेगा, एक गाइज आपको पता ही है कि जब भी आप कहीं नई डेट है वो आप फैच करते हैं तो आप क्या लिखते हैं, न्यू डेट और पैरेंथेसिस, ठीक है। तो variable date equal to new date, ठीक है, परफेक्ट, ऑलराइट। अब आपको इस वेरिएबल के अंदर आज की जो डेट है वो मिल चुकी है। अब डेट के अंदर ही तो टाइम होता है। अब मैं यहाँ पे जैसे टाइप करूँ document dot write date, document dot write date date, ठीक है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट डेट। अब गाइज आप देख सकते हैं मेरा ये function कॉल होगा और बार बार मुझे डेट प्रिंट होती रहेगी। जैसे मैं रिफ्रेश करता हूँ इस कोड को तो देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे डेट आई, फिर से डेट आएगी, अभी अभी फिर से डेट, मतलब वो आ, यही होता है setInterval, मतलब बार बार वो चलती ही रहेगी। चलो बढ़िया, इतना मेरा काम कंप्लीट। अब मैं क्या करता हूँ, देखिए मैं इस आईडी को यहाँ पे फैच करता हूँ, तो document dot get element by ID, document dot get element by ID और आईडी है मेरी आईडी वन।
Dot inner H T M L, ठीक है, इक्वल टू यहाँ पे जो मेरा डेट है इसको आप कन्वर्ट कर दो टू लोकल टाइमिंग स्ट्रिंग के अंदर है, मतलब या हमको टाइमिंग खाली स्ट्रिंग के अंदर चाहिए, टाइमिंग टाइम चाहिए इसका और कुछ नहीं चाहिए। चलो बढ़िया। और इस पे गाइज मैंने कंप्लीट वीडियो क्रिएट कर भी दिया है। ये जो वाला है ना, ये function होता है, ये जो method होता है function बोल सकते हैं। इसके ऊपर गाइज मैंने यहाँ पे एक वीडियो बना दिया, देख लीजिएगा। अब मैं यहाँ पे आपको जैसे रिफ्रेश करूँगा तो अभी जो वॉच मुझे मिलने वाली है वो आप देख सकते हैं नाइन ना, अभी जो टाइम चल रहा है वो मुझे फैच हो चुका है और वो इंटरवेल मतलब वो चलती ही रहेगी, आप देख सकते हैं। और जैसे मैं यहाँ पे वॉच पे क्लिक करूँ तो अभी जो हमारी विंडो की टाइम है और जो अभी जो मैंने यहाँ पे टाइम क्रिएट किया है वो सेम है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे करता क्या हूँ, सबसे पहले अगर मान लो कि इसकी एग्जीक्यूशन को भी स्टॉप करना हो, मतलब मैं एक मैं बटन दे देता हूँ, एक मैं बटन बोल एक मैं बटन बना दूंगा और इस बटन पे कोई भी करेगा क्लिक तो ये जो है ना ये डेट है वो स्टॉप हो जाएगी। तो वो कैसे कर सकते हैं, एक काम करता हूँ मैं जिस पैराग्राफ के नीचे एक बटन डिफाइन करता हूँ, आपको एक बटन दिखेगा स्टॉप नाम से अभी, ठीक है, स्टॉप, इस बटन का नाम देता हूँ स्टॉप, स्टॉप। और मैं यहाँ पे जैसे करूँगा रिफ्रेश तो मेरे पास यहाँ पे जस्ट टाइम के नीचे एक स्टॉप नाम से बटन दिख रहा है। अब यहाँ पे मैं करूँगा क्या, यहाँ पे मैं आके एक गाइज करूँगा जो भी मैंने वेरिएबल डिफाइन किया था लाइक एक्स वाला, इसके अंदर ही तो setInterval है। देखिए बटन पे चलता हूँ मैं और यहाँ पे ऑन क्लिक, ऑन फोकस नहीं, on click, on click, on click, on click, ठीक है। और यहाँ पे मैं करूँगा क्या, सबसे पहले जो मेरा आ, आ, एक गाइज जैसे हमने पहले वाले method के अंदर देखा था वो क्या बोलता, क्लियर टाइम आउट, इस टाइम क्लियर इंटरवल, ठीक है। तो clear interval, I capital N interval, ठीक है। और इसके अंदर मुझे क्या पास करना पड़ेगा, जो भी मेरा वेरिएबल है इस setInterval है ना, इसको मैं इसके अंदर पास कर देता हूँ लाइक एक्स, ठीक है। अब देखिएगा जैसे जैसे इस बटन पे कोई करेगा स्टॉप वाले बटन पे क्लिक तो क्या होगा, ये वाला method कॉल होगा और इसके अंदर जो भी एक्स के अंदर पास किया गया है वो यहाँ पे स्टॉप हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलो बढ़िया, देखते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं मैंने जैसे ही है ना स्टॉप वाले बटन पे किया, अभी आपको टाइम टाइम चलता दिख रहा है, ठीक है। बट मैं जैसे स्टॉप वाले बटन पे करता हूँ क्लिक तो आपका वो टाइम है वो स्टॉप हो जाता है। तो गाइज है ना ये औसम। और फिर से मैं रिफ्रेश करूँगा तो ये टाइम फिर से चलने लगेगा, देख सकते हैं आप वो टाइम यहाँ पे फिर से चल रहा है। तो गाइज यही होता है हमारा setInterval. और I hope guys आपको timing events होते हैं वो समझ में आए होंगे। और गाइज जब भी आपको नेक्स्ट लेवल प्रोजेक्ट की बात आती है तो ये गाइज दोनों events बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। आपको कोई timing events के साथ खेलना होता तो ये आपको आने ही चाहिए। तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही। So thank you guys so much, take care, bye bye.